तो 543 सीटों लोग से बागी सीटे हैं, अगर आप साथ मिलकर के चुनाव लड़ेंगी तो हर जगह से हर पाटी अपना उमिद्वार तो उतारेगी नी जब आप साथ में हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि कॉंग्रिस को सीट से कॉंप्रमाइज करना होगा, वो 543 सीटों पर नहीं लड़ सकती चुनाव चीब बात है, आपके तो मैं समझनी पार, आप से मैंने निवेदन किया कि कम से कम मुझे भी नॉन स्टॉप बोलने का मौका दीजेगा, 30 सेकंड में आपने टोक दिया क्योंकि आपने जवाब ही ऐसा दिया, आपने जवाब ही ऐसा दिया, आपके नेता कह रहे है, तभी तुम्हें ये सवाल आप से समझना चाहरी हूँ, कि यही तो फिर सीट शेयरिंग का पॉमूला होगा ना माम तो मैं चुप रह जाती हूँ, अगर आप चाहती है कि मैं अपना पक्ष काईदे सा रखू, तो मैं बोलूँगी, मना मैं मोहन भूकर बैठ जाती हूँ, या तो डिबेट छोड़ देती हूँ, मैडम मर्जी आती है, जवाब आप देना चाहती है, जवाब दे लीजे, लेकिन तत्यों के साथ मैं याँ पर आई हूँ, और उसी पर बात कर रही हूँ मैं जवाब दीजे, नहिदारी जवाब दे दीजे, ठीक है जिस प्रकार से आपकी चानल पर इतना बड़ा आपका चानल है इस पर बैट कर दो रही हूं कि आप अपना पक्ष रखिए बोलिये आप आप अलिगेशन लगा रही हैं जिस प्रकार से जिन शब्दों का प्रयोग राजनीतिक विशलेशक कर रहे हैं सपा सहितने विपक्षी दलों के लिए कि कैस हैसियत और हैसियत और मैश्यअग बोल रहिए और आप लिएट आप बोका तक नयिए उन्को आपने डोगा तक निए ठेंगी शब्दों का चैनल भाशा की मर्यादा रखे अभी हम पलत की पुछने के आप के क्या है सिए के आप किस हैसिए से आप राजञीत के पेशने लिएशक के रूप में बेखे खिवा कब अड़ी लग जाएगी आपको कम से कम टोपना चाहिए नाहित रारी खान जी बात को कुमाईएं मद बात यु पात तो कंप्लीट कर लीजिए ने यहां ये डिबेट में ये भी चर्चा हो रही थी कि अन्ये स्टेट्स में चुनाओ है आपको निश्चित रूप से ये तै है कि भाजपा मुख्य तीनों प्रदेश भी होंगे इसी थर्राहत में बीजेपी ने तैयारी घट्या तैयारी भी चुरू कर दी इसलिए कली मानने सुप्रीम कौट ने कहा कि एडी का डर ना दिखाए एडी का भेह ना दिखाए कि इंसक अरे पर तो अभी लोकसाबा उप्चिना हुआ हुआ जलंदर में महां चौथे स्थान पर बीजेपी पहुच गई है आम आजबी पार्टी जीती दूसरे स्थान पर कॉंग्रेस आम बीजेपी तो अकाली दल और बीस्पी से भी पीछे चले गए अभी उत्तर प्रदिश मे मैंट पुरी चौनाओ बार तीन लाख वोटों से बीजेपी की करारी हार हुई मंत्री इनके दो-दो मंत्री हारे और ये वो पार्टी है जिसकी अभी निकाय चौनाओं में तीन हजार तामसुच चौनाओं में इनकी समानत जब्त हुए जिनको आप नॉन स्टॉप बोलने और ही नाउन स्टॉप बोल रही हैं सुन रहे हैं आपको भी घुसा किस बात का है है 51% वोट भाजपा के चलाव में इस पार्टी का नगर निगाम की चुनाओं में इस ठाने निकाया की चुनाओं बोते हैं पिछली बार 16 ते 16 में खाता नहीं खुला इस बार 17 सत्रा में होगा यह तो आपके जबाने जब्त हुई है बीजेपी कि अभी निकाव चुनाओं में दो दिन पहले जो निकाव चुनाओं कर रिजल्ट आया है आपको मालों में केवल उनिस पार्टी कहां स्टेंड कर रही वो पता दिये ना देश की जनता परदेशी जनता जरना चाहती है दो लोकसभा के चौनाओं हार चुके हैं दो नगार निकमें को चौनाओं हार चुके हैं जेलाप जाँदी पार्टी के नेथा मेंजी कौन सी खासियत है पंजाब में तो आपने कहें जान बच गई, जान बच गई, वहाँ कितना पसेंट वोट मिला, 25% हिंदू अबादी जिनको आप 6% उसके अपरकास, जिनको आप कहते हैं हमारे GP वोटर, 1% वोट मिला, 1 सीथ मिली पंजाब में, बंजाब भाजपा मुक्त हुआ कि नहीं हुआ यूपी के बारें बात नहीं करेंगी, बाकी हर जागे के बात करेंगी यूपी भी पाजपा मुक्त हुआ कि नहीं हुआ, समाजवादी पार्टी को ऐसा लगता है, लोगसभा चुनाव में जमाने जब्त होने वाली है, बीजेपी की, नहिदलारी मैं यह पूछ रही हूँ कि उतर प्रदेश में 80 लोगसभा की जो सीटे हैं, उस पर बीजेपी की जमाने जब्त होने वाली है, आप कह रही है, भाजपा मुक्त हो रहा है, एक के बाद एक राज, वो सचाई भी है, हिमाचल में भी हमने देख लिया, करनाटक में भी हमने द जी, 1977 का इतिहास जन्मानस पुना दोराने के लिए बेताब है, बेचेन है, बस उसको इंतजार है कि 2024 का चुनाव आए, और वो समाजवादी पार्टी सहिद, समकून विपक्ष को एक पक्ष में वोट करें, नहिद लारी, एक तरफ मोधी चेहरा, एक तरफ मोधी चेहरा, यह चेहरा पांगला देष के लगे थे, वोट मांने की वोट दे दो, वोट दे दो, क्या हूँआ, बंगाल के जन्ता ने नकार के चेहरे को की नहीं चेहरे को, अभी लोक समाउरme, पारिम की प्रवक्ता के हमारे नेता होँगे, मुझे लगता है, पार्टी की प्रवक्ता अपने नेता को तो बोले, वो अपने नेता को बोलने की हमत रही हो पारी, कि वो देश के नेता हो सकते हैं. मंत्री हार गें, तब भी कैसे मंत्री की अभी तक स्टीपा नहीं दिया, और अभी अमेजी, रामपूर में क्या हुआ, आप लोग सब्सक्राइब करते थे, आज रामपूर में क्या हुआ, आप कर रहे हैं, वापस आनभूती वोट मिला, आदरनी मुलाइम सहिंग जी के वज करने तक की हिमत नहीं पड़ी उनकी वहां जा करके, तो आप बताना पूरेगा, आपके सिटिंग नगर विक्डार निकाय मंत्री, अभी हारे मौव, मौव जो है, शर्मा जी, वो भूम्यार बिरादरी से, और उसी बिरादरी का सबसे दादी आबादी मौव में, फिर भी बिजेपी पुरी तरह हारी अमीठी, इरानी जी, वहां जो है, इरानी जी, अभी हारी बुरी तरह से, बिजेपी पुरी तरह से, हारी समाजवादी पार्टी अध्यक जीती की नहीं जीती, आपके 25 सांसट, जो इस सिटिंग 25 सांसट अपने छेतर में, बुरी तरह से हारे ह अभी निकाई चुनाव की में बात कर रही है। अभी निकाई चुनाव की में बात कर रही है। अभी निकाई चुनाव की में बात कर रही है। इसका मतलब मुझे नहीं समझ मैं है। वक्त इतना ही था बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप सभी का जुड़ने के लिए नाहित लारी। अभी देखिया आपके नेता ये कहते हैं कि हां इसपे हम अमल कर सकते हैं। शेक्रिदल जो जहां मसभूत है वहां कॉंग्रेस पार्टी उन्हें सपोर्ट करें और जहां कॉंग्रेस पार्टी मसभूत है।